गुरीवनिंग, सबको मेरा नमस्कार, हम जिबाई, मैं आज अभी थोड़े देर पहले साब रूम से आया हूँ और रास्ते में मेरा दो तिन जेगे में बात भी हुआ है और मुझे लगा, first of all मैं सबको thank you बोलना चाहता हूँ, आज इतना अच्छा राली हुआ, जहां में चाकमाज, मौग्स, तीपरासाज, हिंदू बिंग्वाली, मुसल्मान, क्रिस्टिन, बुदिस्ट्स, सब, सब धरम के लोग आए और हमने एक आवाज में अपने minorities जो बंग्लादेश में हैं, हिंदू बंग्वाली हो, तीपरासा हो, मौग हो, चाकमा हो, कोई भी हो, गारोज, खासी, मनीपूरीज, उन सब के लिए एक आवाज में हमने solidarity दिखाया और हमने बंग्लादेश को भी clearly बोल दिया है, we will not tolerate जो कर रहे हैं, मैं सब को थैंक यू बोलना चाहता हूँ, जो आज हमारे रैली में आए, मुझे बहुत अच्छा लगा कि हमारे मुसल्मान भाई भी आए, और उन्होंने भी एक जवाब दिया, कि हिंदूस्तान का मुसल्मान, बंग्लादेश में जो हमारे माइनॉर्टीज के लिए हमारा कल चीफ सेकेर्टी से मु बलाकात हुआ, सबसे मु बलाकात हुआ. और हमने एक चीज़ सोचा है, अभी तक कोई भी कंप्रेंट नहीं आया है, कि क्वेस्टीज पेपर लिख हुआ है, जो भी कंप्रेंट आया है कि हमारा पासमार्ग, हम पास होय थ olduğ fishermen, हमने यह सब complaints आ रहे हैं लेकिन कहीं में भी written complaint नहीं आया है कि question paper leak हुआ है या कहीं में irregularities हुआ है in terms of leakage, in terms of theft or dishonesty तभी भी मुझे लगता है कि अगर हमें transparent रहना है तो हमें सब को chance देना चाहिए तो मैंने सबसे मिला है जो candidates है मैं उनसे भी मिला हूँ बहुत लोगों से और जो लोग qualify नहीं है उनसे भी मैंने बात किया है तो हम लोगों ने एक चीज़ decide किया यह मेरा view है कि हम लोग एक notice निकालेंगे जल्दी और एक महने का समय देंगे जिनको भी जो भी candidates है जिनको लगता है कि उन्होंने qualify किया और उनका नाम list में नहीं था वो अपने question omr लेकर adc में आईए और अपना mark sheet को देखिए compare कीजे अगर genuinely आप qualify किये हैं और आपका नाम नहीं है तो आपको ज़रूर justice मिलेगा मैंने यही बात सबको कहा है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि कोई genuinely लोग miss out नहीं करे तो मैंने यह बात कहा है और मैंने कहा है कि एक notice निकलना चाहिए और अगले एक महना मुझे लगता कि एक महना काफी है सब के लिए अगर आपको लगता है कि कुछ गलत हुआ है तो एक महने के अंदर आप ADC में जाकर CEO के office में जाकर अपना mark sheet चेक कर सकते हैं और अगर आप qualify करते हैं तो आपको जरूर रखा जाएगा और अगर genuinely आप नहीं qualify करते हैं तो वो भी दूद का दूद पानी का पानी होगा मैंने उस दिन ADC में दिल से बात किया मुझे बहुत दुख है मुझे बहुत suffocation हो रहा है लेकिन मुझे लगता है कि ये best रास्ता है जिन लोगों को मिला है वो भी ठीक है और जिन लोगों को नहीं मिला वो भी आगर चेक कर सकते हैं और अगर किसी को लगता है कि माक्षीट में कुछ गलत चीज हुआ है तो उसको भी आप आकर राइटिंग में कम्प्रेंट दे सकते हैं अगर कोई जन्यून केस है तो उसमें हम लोग ज़रूर विचारते रहेंगे ये मेरा दियू है और ये मैंने ADC को कह दिया I think that this is the most transparent way of going ahead मैंने state government को और चीज request किया बहुत लोग बोले थे TPSC को दे देंगे ADC का control चला जाएगा मैंने ये नहीं मेरा ये कहना है कि interview board में अगर कोई गलत चीज नहीं हुआ तो interview board में मुझे लगता है कि qualified officers from the state government as well as somebody from the ADC should be there to conduct the interview in accordance with transparency अगर सत्ते को सामने लाना है तो आपको एक ऐसा system बनाना पड़ेगा जहां में honest people get a chance ये मैंने किया है I hope you appreciate कि मैं कुछ करने की कोशिश कर रहा हूं मैं सच में दिल से मैं आपको बोलना चाहता I love all of you all मैं कभी भी नहीं चाहूंगा कि आप लोग सफर करें तीसरा बात है मैं आपको कुछ चीज कहरा चाहता हूं 2019 में एक notification निकला था कि law exams में law entrance exam में हमको बिंगॉली compulsory किया जाएगा उसके बाद से 2019 से लेके अभी तब एक भी student जो indigenous है आज तक law में पास नहीं हुआ है मांग साल हो गया है एक भी student पास नहीं हुआ है क्योंकि एक सो मार्क बिंगॉली लैंगिज में दिया जा रहा था है हम लोग बिंगॉली के अगेंस एक दम नहीं है लेकिन बहुत students है जो कॉप बरॉक प्रफ़र करेंगे कोई चाक्मा प्रफ़र करेंगा कोई रंग लॉंग तार लॉंग उनको उनका लंगवज अलग है मीजो का लंगवज अलग है तो I had asked, I had requested that to the state government की अपार्ट फों मेंगॉली, let बिंगॉली रमेन but there should be an option of कॉप बरॉक औक टी प्रासा and for those who do not also know कॉप बरॉक who may be from another community then for them an option of alternative English जैसे की मिजुरा में हो रहा है जैसे की नागलाइट, अरुनाचर प्रदेश, मनीपुर में हो रहा है and I am glad to announce की ये भी cabinet ने accept कर लिया है और ये बहुत बड़ा चीज है क्योंकि अब हमारे indigenous boys and girls can have an option of appearing in a language that they are comfortable in अपने ही भाषा में या कोई language जिसमें आप comfortable हो, उसमें आप appear कर सकोगे ये बहुत बड़ा achievement है लेकिन ये final achievement नहीं है क्योंकि UPSC में भी हमें ऐसे ही कानून लाना है competitive exam में भी हमें ऐसे ही कानून लाना है आज एक छोटा सा जीत है मिसंडिस्टैंड करते थे उनको लगता था कि मैं चाक्मा के साथ नहीं हूँ, मैं मौक के साथ नहीं हूँ, मैं बंगाली के खिलाफ हूँ मैं आपको कहना चाहता हूँ कि मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ मैं अपने लोगों को बहुत प्यार करता हूँ, अपने टीपरासा लोगों को, लेकिन मैं आप लोगों को भी बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन कुछ लोग थे जिसने मुझे विलिन बना के रखाता है, लेकिन मेरा दिल कहता है, कि जब भी नाइंसाफी हो, अगर हमारे मुस और अगर हमारे बुदिस्ट को मारा गया या क्रिस्टिन को मारा गया टार्गेट के आ गया तो हम चर्च के संग दे रहेंगे ये देश को ना कोरान चला सकता है ना कोई भगवद गीता चला सकता है ये देश को कानून चलाता है और वही चीज बांगला देश में नहीं हो रहा है और बांगला देश ने जो किया है मेरा एक point of view है B.K. रामखुल United Nations गया है उन्होंने बात रखा है मेवार कुमार जमत्या ने United Nations जाकर बात रखा बदाल करन्या गई है मुझे भी जाना है लेकिन मैं जाकर United Nations में अगर मुझे मौका दिया गया या Human Rights Commission कहीं में भी internationally मैं जाकर मैं जाकर बांगला देश को expose करना चाहता हूँ कि कैसे उन्होंने हमारे मंदिरों को जलाया हमारे बुदिस मौनिस्ट्री को जलाया हमारे चर्चिस को जलाया उन्होंने कैसे हमारे महिला औरत लोगों को बुरुई लोगों को मारा है टार्गेट किया है उनको forcefully convert किया है कैसे उन्होंने हमारे यूद को जान से मारा है जो देश खुद ही अपने राष्टपिता बंगबंदू को statue को गिरा देता है जो देश जिसका राष्टगान कभी गुरू रबिनाट टेगौर ने लिखा है उसी के मूख में काला लगा देता है वो देश actually ungrateful है जिस देश ने आज मैं आपको बोलना चाहता है इस देश ने इस देश को इंडिया ने बनाया और आज इंडिया के खिलाफ ये रोज जहर भूकते है ये देश जो अपने लोगों के बारे परवार नहीं करता है बंगलादेश के लोगों को समझना चाहिए जो देश बना क्योंकि पाकिस्तान में उनके खिलाफ उनके खिलाफ अत्याचार किया इसके लिए बंगलादेश पैदा हुआ और आज वही देश अपने वही सलूक कर रहा है अपने हिंदू, बुधिस्ट और क्रिशिन माइनॉर्टी के साथ मैं आपको इक बात बोलता हूँ मैं जानता हूँ चोटोग्राम हो चिटगॉम हो कुमिला हो ब्रामन बारी हो नौाखाली हो ये सब एक समय थृपरा राज्य के अंदर था महराजा के अंदर था और अगर इनको एक्सपोज करना है तो मैं जानता हूँ क्योंकि उस उस जमीन में हमने साशन किया है इतने लोगों को मारा गया 1940 में नौाखाली रैट्स में कुमिला में 50's में मारा गया 60's में मारा गया 70's में जब कपता ही डैम होँ तब हमारे लोगों को मारा गया और ये चलते जा रहा है और ये कभी बंद नहीं होगा जब तक India does not expose Bangladesh मीडिया को भी मैं बोलना चाहता हूँ आप Palestine के बारे बात करते हो इस्रेयल में क्या हो उसके बारे बात करते हो आप बात करते हो कि इस्रेयल या Ukraine में क्या हुआ Russia में क्या हुआ हमारे परोस में इतना खराब human rights violation हो रहा है और कोई बात नहीं कर रहा है क्यों दर्थे हैं दरने का क्या बात है अगर बंगलडेश अपना हरकत से नहीं घाना है एक एक लोग वीडियो देखा उन्होंने कहा क्या आप बात करते इंडिया हम नौर्टिस को ले लेंगे नौर्टीस्थ हमारा है,еविन सिस्टर हमारा है असाम हमारा है,त्रिपुरा हमारा है इन लोगों को मैं बोलना चाहता हूँ अपने हरकत से आप अगर नहीं बदले न तो हमें जादा टायम नहीं लगेगा आपको दिखानी के लिए कि आपका असली बाब कौन है यह मेरा राज्य है और वो जो आप जहां में बैठे है और हमारी लोगों को धंकी दे रहे हमारे मंदिरों को जला रहे हमारे और अरत लोगों को अठागे कर रहे चर्च जला रहे बुदिस कुमार रहे वो भी हमारा जगा था और एक दिन यह बहुत लोग बोलते हैं महारा ज तरुपरान यही हो, लेकिन एक दिन हम लोग सब अगर एक हो गया ना तरुपरा में, तो बांगलादेश का पसीना छोड़ देंगे हम लोग। Time has come for us to also think who our real enemies are. It is not the Muslims. It is definitely not the Muslims. But it is those people who hate our country, who hate our way of life, who target us because they are basically nothing but criminals. who have not been able to even respect Bongobandhu or Rabindranath Tagore who gave them so much of love and affection. So, यह मेरा thinking है, अगर आपको लगता है गलती है, I am sorry. लेकिन मैं अपना thinking को बदलूँना नहीं. मैं, again, I want to assure all the candidates who have gone through the ZDO's and subjects ZDO exam, I am trying my best. And I will do my best to ensure that there is no one, nothing wrong is done. I am trying my best. I urge you. I also want to tell this to those who haven't got, you have one month's time to come with your mark sheet and check out. Because you should be given a chance to. I want transparency. I am trying my best. I also want to thank the cabinet for approving the inclusion of Kokhbarok and alternative English in the law exams, judicial exams. Now, our young boys and girls who are not comfortable in Bangla can appear in a language which they are comfortable in. I wanted to say all this to you. इसके लिए मैं यहां Facebook Live में आया. मैं आप सबको फिर से thank you बोलना चाहता हूँ. बहुत मुश्किल है यह Public Live. इतना आसान नहीं है. मुझे लगता था आसान है. सिस्टम बहुत, सिस्टम को बदलना बहुत मुश्किल है. लेकिन एक आदमी कोशिश कर रहा है. और मैं भी चानता हूँ कि maximum लोग मेरे उपर विश्वास करते हैं. दो तीन लोग हैं जो Facebook में उल्टा सीदा लिखते हैं. मैंने नहीं उनको बनाया लेकिन उनको शायद वो लोग negative लोग हैं. उनको आप इग्नॉर कीजिए. उनके पास उनका दिल छोटा है. उनका सोच कम है. और उनके हिम्मत तो है नहीं कि मुझे directly fight करें तो Facebook में उल्टा सीदा लिखते हैं. उनको इग्नॉर कीजिए. और उसको आप अपनाये. जो आपको खुशी दे, आपको एक अच्छा कल दे. That is my message to all of you. Once again, bottom of my heart. To all. Whether you are a Hindu, Muslim, Christian, Buddhist, anyone. To all my people. In India. In Bangladesh. Belaino Hambhai. Horkaham. Dhanyavaad.